कि लर्ण इजन स्मार्ट में आपका स्वागति दोस्तों आजम पढ़ेंगे नेरेशन नेरेशन से भी दस टोपिक दस क्वेशन लगबग पहुचे जाते हैं इस टेनों में और दूसरी इसी जिल में भी आती हैं बहुत सारी क्वेशन साथ टानें तो इसलिए कमसे कमसे में में इनको करने की कोशिस करेंगे तो देखते हैं शुरू करते हैं पढ़ते हैं निरेथिछ चुली होता कि हैं इसमें हम देखते हैं कि जब भी वह न थर्ड परसंट टेल्स और नेरेट इंसीडेंट इन हीज ओन वर्ड इडिज कोड़ इंडारेक्ट नेरेशन हमने देखा है कि न्यूज पेपर पढ़ते हैं हम अरे पास बहुत सारे सेंटेंस होते हैं जिन में डबल कोट्स के अंदर लिखा जैसे कि प्रदान मंत्री ने कहा और जो भी उन्होंने कहा वह चीज वेशी की वेशी एज इडिज लिख दी जाती है जैसे कि स्री नरेंदर मोधी ने किसी दिन कोई वासन दिया कि मैं इस देख को बदल के रख दूँगा तो दो तरीके उस चीज को बताने के अकबार वाल प्रत्यों की कि वेशी ऑदेश को बदल देंगे तो यह जो दूसरी वाले ताईप है इसे हम इंडारेक्ट नारेिशन कहते हैं जताए है कि सब्भक के सबजिक्ट और अबजाट के बाद में कोई फिस फरसन और फसन के ब såd luk बीजमें जो हो रही है उसे हम को फास्ट्स situation को अपने सब्सम्स आपको सब्दों में तो इसी situation को में इंडिर्क नारेशन के अंदर बनाते हैं जैसे के सांपल देखते हैं सीमा said I go to temple कि सीमा कहती है कि मैं मंदिर जाती हूं तो इसे अगर कोई दूसरा जातीसरा आदमी कहें कि बाद में कभी तो ऐसे कहेगा कि सीमा सेड देट शी वेंट टू टेमपा स्वी माने कहा कि वो मंदिर जाती थी क्यों उसने पास्ट में कहा था फीचर में कहेगा इस बात को तो कि मुक्के बाद देखते हैं फर्स्ट पार्ट अब इस सेंटेंस इस नोन एज रिपोर्टिंग वर्ब जो किसी भी सेंटेंस का यह पहला पार्ट होता है जिसमें कि सीमा सेड इसे हम रिपोर्टिंग वर्ब बोलते हैं और जो सेकंड पार्ट होता है यह आई गो टू टेमप वाल इसे हम RIPORT TNG RIPORTED SPEECHBULTING और आघे रूल देखते हैं कि कैसे इसको शेंज करेंगे हम पहला रूल है की वी रिमुव इन्वर्टेड कोमा और पूट कनेक्टिंग वर्ड्स लाइग देट जिसे कि हम देखते हैं गे जब भी हमारे पास simple sentence होता है कोई simple यानि की affirmative sentence यह फिर exclamatory sentence affirmative sentence मतलब राम इस गॉईंग वीर डूइंग नॉर्मल सेंटेंस और exclamatory sentence जैसे की जिनमें कोई आश चरह बताए जाता है जैसे कि ओ गॉड अव पुलिस यू आर या फिर कोई भी एक्सिडेंट हो गया था हम वहाँ पर जो रियक्शन्स देते हैं ओनो इसी चीजें एक्सक्लेमेटर सेंटेंस के अंदर आती है तो इनको कनेक्ट करने के लिए हम देट का यूज करते हैं कि नेक्स्ट होते हैं एस नो टाइप के क्वेश्चन जिनका अंसर यह यह नो में आता है यानिकी कंपर्मिंग क्वेश्चन्स अगर जैसे कि कोई भी कहता है कि राहूल आस्क्ट संबडी हार यू गुइंग टु मार्केट तो इससे क्वेश्चन में जब हम डबल कोट सट आएंगे हार यू गुइंग टु मार्केट जो उसने जो वर्ड बोला पूरी लाइन बोली थी उस लाइन को हम अपने सब दो में कहतने के लिए जब यह डबल कोट सट आएंगे तो इनकी जगे पर हम यहां पर कनेक्टिंग वर्ड लिखेंगे एफ यह फिर वैदर है और इसे हम इसे कनेक्ट करतेंगे तो मैं है ने क्यूंत अगर कोई वी कृस्टेशन डेवली यह वाड्स दिया गया है जैसे के वाट वैन वेहर के विच वाई भाई हम यह सरे डेवली हवाड जिन सा बढर कोई क्षेंच दिया हो आवाथा है तो उसको ज उसको डवली डवल्यज़ मोंद से केणिक्ट कर देते हैं उसमें कोई एक्स्टा कनेक्टिवर नहीं लगाते हैं कि आगे देखते हैं प्रिपोर्टिंग में क्या क्या चेंज होता है만 अगर जो रिपोर्टिंग वर्ब रिपोर्टिंग वर्ब में अगर ऑब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है जिसे कि राम सेज उसके बाद को ऑब्जेक्ट नहीं है तो हम उसमें कोई चेंज नहीं करते हैं सेज को सेज यह सेड तो सेड जैसी की जैसी रखते हैं लेकिन अगर यह अगर पहर लिए वाली जो रिपोर्टिंग वरब है अगर उसमें कोई अब्जेक्ट ही नहीं है तो इसमें कोई भी चेंज नहीं करेंगे और अगर ऑब्जेक्ट है और जो पीछे वाली सेंटेंस दिया आए यानि कि रिपोर्टेड स्पीच में कोई क्वेश्चन है क्वेश पर इनको याद रखना पुड़ेगा ताकि हम उनको easily solve कर पाएं अगर कोई imperative sentence दिया हुआ reported speech में यानि की पीछे वाले पार्ट में एक sentence में दो पार्ट रटें या आगे वाला यह reporting verb और यह reported sorry reported speech तो reported speech में imperative sentence है imperative sentence मलब कि वो आगया यह पर विश करने वाले sentences इसे sentences को imperative sentence बोलते हैं तो इनमें हम order request या for bed मना करने के लिए ऐसी ऐसे ऐसी वर्ब्स को इस करते हैं मतला अगर simple sentence है यानि कि अपर मेटिव सेंटेंस दिया हुआ है तो इसको हम tell verb में change करते थे और अगर इंपर्म में दियो ही तो told में change कर देते हैं next देखे हम तो अगर exclamatory sentence दिये हुए है तो इसमें exclaimed भी mostly या फिर confessed इसी उज़ करते हैं इनको अब आगे example से देखेंगे reported speech में अगर tense change करना है तो कैसे change करेंगे reported speech में अगर पहली बात तो अगर इसमें first form दी हुई है यानि कि indefinite का है present indefinite contents है तो हम इसे second form convert कर देंगे past में बना देंगे मतलब कि आप basic सा रूल समझे जब भी कोई भी गट ना गट रही है कोई भी incident भी हो रहा है present में या future में होने वाला है जो present की गटना भी हो चुकी है जैसे कि मैं खाना का रहा हूं मैं आज खाना का रहा हूं लेकिन इस बात को कोई तीन दिन बात बोले तो फिर वह past में बोलेगा और मैं जो भी खाना खा रहा हूं यह पूरी बात भी past में बोली जाएगी इसलिए हम यहां पर पूरी कोई सी भी वर्ब हो उस वर्ब की past form मतलब उसमें एक एड कर देते हैं जितना दिया हुआ है उससे तोड़ा आगेगा अब first form अगर दी हुई है तो मुसे second form में convert कर देते हैं अगर पहले से second form दी हुई है तो उसको हम head plus third form में convert कर देते हैं क्योंकि इसका perfect होता है past में भी perfect होता है जो past का point of time था उसके पहले कर लिया गया था इस साथ चेंज़ देता इसमें इसे मार दिया हुआ है तो इसको वाजवर में convert कर देते हैं वाजवर दिया हुआ है is ओ और अगर ढ洋ते है जैर है द्याच कुश्यन है placing घैर ही legal उना है तो है हम हेम आप्ट में कुड्स करतेता है ऐन। है है थे लिए तो इसे ऑड़कन बर्ट कर देगे मैं माइट में कुड्म कर नौंट अ انकी-मट के पाच्ट-फोर्म है इन और अगर शुरिपोर्टेड बाल ने समद्व कीति हो और उसमत कर में है जो यूनिवर्सल टुथ दिया गया कोई भी जैसे की अर्थ कि राउंड विर राउंड राउंड शन जो मरी धर्ति है वो सुर्य के असपास चक्कर लगा थी जैसा कोई यूनिवर्सल टूथ जो हमें सही टूथ रहने वाला है आज भी वह सकते हैं अगर आज का अगर किसी तीचे ने का बच्चे से की बेटा दर्ती जो है वह सुर्य के असपास चक्कर लगा थी तो यह आज भी सकते हैं और अगर दो साल बाद बोलेगा कोई दूसरे टीचर या मैं खुद कहूं दो साल बाद कि मुझसे उस समय टीचर ने कहा था कि दर्ती सुर्य के चकल लगा थी तो वह तब भी वह सी बोला जाएगा प्रेजेंट में क्योंकि वह है जो इंडिवर्सल टूथ है उसका हम टेंस चेंज नहीं करते हैं अगर कोई है बीच्वल सेक्ट है किसी के आदत को बताया जा रहा है तो आधतें बताने के लिए भी हम रिपोर्टेडी स्पीज जो पीछे वाला सेंटेंस होता है उसका टेंस चेंज नहीं करते हैं एक और तीसरी कंडिशन होती है जब अगर जो प्रेपोर्टिंग वर्बें प्रेपोर्टिंग वर्ब मतला पहले वाले sentence में पहले वाले sentence में अगर reporting verb या तो present में present indefinite या फिर future indefinite में दी हुई है तो पीछे वाले sentence का पीछे वाले sentence का tense change नहीं करते हैं ये भी आपको द्यान रखता हैं इसको मैं लिखना भूल गया हूं में उनके लिखें हैं और अहीं को आगर इफिसे में पॉन्स दिह इंदिया हुआ है हीर इंडारेक्टि स्पीच में संफिधे लिखेंगे थे इंडायर कर दिंग जिए जबा देट कर देँगे इसका दो कर देगे बज़ कर देगे gotta bepore कर देगे कि युट्रेड्र दीन व्ला न को डिम लेंगे टोमोरों का नेक्स टे कर देंगे इस तरह सभुपने कर देंग इंको कन वर्ट करते को हैं एक जिसे की कि है अगर मैं अभी हम फंट स्कूल में हैं याम घर पे जब में गर पे हूँ और मैं बोल रहां। कि यहा आ हो कि तो मैंने का यहां हूं लेकिन कोई आदमी इस बात को दो साल बाद या दो दिन बात कवी भी कहीं दूसरी जगह पर कड़ा कह यह कहता है कि अहुसने उससे वहां बुलाए था तो इसमें और आदमी तो यह तो आदमी तो कि मैंने मतलब उसने किसी आदमी को यहां बुलाया था नहीं क्योंकि वह जहां आदमी है उसकी पोजिशन अलग जगे पर है तो वह देर का यूज़ करेगा ना कि हीर का इसलिए यह सारी चेंज हो जाते हैं और प्रोनाउंस में भी चेंज हो जाते हैं क्योंकि जैसे कि छेक्च आदि यहां में बोलता हूं जैसे कि ए ऐ दिया हुआ है है औरॉट कर देते हैं ही यह सी इसमें यह दिया हुआ है तो इसको आई यावी में चेंज कर देते हैं accordingly जैसे कि subject क्या है, object क्या है, for example, मैं एक sentence बोलता हूँ, कि मैंने रमेश्य कहा हूँ, मैं कल बाजार जाऊंगा, अब किस कोई वहाँ आदमी, दूसरा खड़ा हुआ था, या फिर यह ख़र अगवार में चबती है, तो वह क्या कहेंगे, आइसेड के जगर पे तो आइसेड रखेंगे, तो इसको आइसेड को चेंज करना पड़ेगा, इसको जैसे बोलतेते हैं, Narendra said to Mohan that I will go to market, तो जब कोई अलग बंदा इस बात को अपने सब्दों में बोलता है, तो कैसे बोलेगा, कि Narendra said, Narendra told to Surrender that he will go to market, है क्लेक्व सब्सक्राई थे लिए वह स्थ शाप्रान प्लेक्टम करकोल हुए थे शेतल जाए अपता जलेगा ऊचब दें alternatives प्लेट मेल मेरा चल्ड़ गर्याओर है उन ändग्राटे में सब्सक्राइबा इसे इन ही according to the subject subject क्या है उसके according फर्स्ट पर्सन जो प्रोनावन है उनको हम चेंज करते हैं सब्जेक्ट के अकोर्डिंग जैसे कि आई अगर दिया हुआ है रिपोर्टेड स्पीच में तो उसको हम उस रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकोर्डिंग चेंज करेंगे क्योंकि अगर यहां पर भी आई लिखा हुआ है तो फिर यह आई चेंज नहीं होगा क्या कि इस बात को अभी भी खुदी बोल रहा था हो करने वाला दूर और बाद में भी खुदी बोलेगा तो वह उसके लिए हम इसा आई रहेगा लेकिन कि अंगर यहां पर होता है Rumis में और मेंश क्यारा है मनिस्क इस में यहां यहां जाओंगा यहीं भी जाओंगा आई विल गो टो सम्वेर तो यह फर्स्ट पर्सन प्रोनाउनने वह इसके अगोर्डिंग क्या क्योंकि यह बोलने वाला नहीं यह बोलने वाला है लेकिन जो क यहां पिर अपन साब सब्दों में कहें हैं तो सुरी हम देखते हैं कि फर्स्ट पर्सन अगर प्रोनाउन को दिया हुआ है और जो इदर का भी डूर भी वही है पहले वाले सेंटेंस का तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा और लेके नगर यहां पर पहले वाले में थार्ड परसंट दिया हुआ है तो इसका भी पूरा थार्ड परसंट में चेंज जाएगी ठीक है एक्जांबल से देखते हैं कि राम से टू मोहन आई विल गो टू मुंबई राम ने मोहन से का कि मैं मुंबई जाऊंगा अब देखते हैं हम यहां पर ओब्जेक्ट दिया हुआ है मौहन इसलिए हम यह वाली रिपोर्टिंग वारब है हमें चेंज करनी पड़ेगी और पीछे हैं जो सेंटेस दिया हुआ हमें यह सिंपल सेंटेंस अफर्मेटिव तो इसको हम टेल में चेंज करेंगें यहां पर टॉल्ड हो जाए है कि यह अफर्मेटिव सेंटेंस इसलिए यहां पर देट यूज किया जाएगा कनेक्ट करने के लिए आई अगर अगर यहां भी राम जो राम है अगर इसकी जगर पर भी आई होता तो मिसाई को चेंज नहीं करते कि यह कुदी बोल रहा है राम ने कहा और उसका हम अपने सब्दों में कहें डबल कोट जब लगा रहे हैं हम तो इस बात को हम उसी के सब्दों में कह रहे हैं लेकिन डबल कोट अटा देंगे तो इसे हम अपने सब्दों में कहेंगे इसलिए हम इसको चेंज कर देंगे ही में क्योंकि हम आरे लिए ह राम नहीं है हम तो कोई वह रहे हैं राम अलाग है इसलिए हम इसे ही कर देंगे और बाकी विल का उड़ हमने पड़ा ही था विल का उड़ कर देंगे और इससे चेंज कर देंगे बाकी जैसा की दिया हुआ है अब आगे हम ऐसे सी के जो प्रीवेस येर्स की क्विस्टन से उन्हें देखते हैं उन से आपको अच्छे से समझ में जाएगा और उनको कैसे करना है कि शोटकट टाइप से यह में देखिंगे यहां पर जो पहला सेंटेंस दिया हुआ है वो दिया हुआ है कि माइफादर सेट टू मी गो नाव यहां पर जो पीछे वाला सेंटेंस है वह इंपेरेटिव गो नाव किसी को ओडर दिया जा रहा है तो हमें सीधा सा देखना है कि जब भी ओर दिए ओडर कर रहा है तो आना ही सभी में और बाकि अब ने देखा था कि नाव जब दिया रहेगा तो उसका में देन में चेंज कर देंगे तो जिएक नहीं मैं पर दे तो होग सकते और यह लेटर वाला भी नहीं हो सकता तो यह तो क्यों अबने जो एक वर्ड पड़ा था उससे ही सही हो जाएगा अब संसी करेक्ट हो जाएगा है हमने जो जो रूल मुख्य रूल सोट कट में देखे थे उनको अपन याद रखेंगे तो उनसे अपन डारेक्ट आंसर कर सकते हैं कि नेक्स्क्रिशन को देखते हैं दमें सेड वी आर गॉइंग टू फ्लाइग काइट यहां देखें हम तो इसमें ओब्जेक्ट नहीं है इसलिए सेट का सेड़ी रहा है और यह पीछे वाला जो सेंटेंस है यह फर में तो नीचे का खुछ भी देट इसकी जगवे देट लग गया फैनेक्ट करने के लिए ड convenient कोड पर और दिया हुआ है तो और काम में भूल पड़ा था कि अरगर दिया हुआ है तो इसका वाजवर में चेंज गडिएंगे तो पहला तो आर पहले में तो आतारी दिया हुआ यह तो सही हो रही नहीं है लेकिन यह आदमी की बात क तो हमने जैसा का जैसा ही लिखा है यहां पर डबल कोट के अंदर अगर हम अपने सब्दों में लिखेंगे कि दा मैं सेड डे आर गएंग टू फ्लाइख हाइट वह जा रहे हैं हम तोड़ी जा रहे हैं यहां तो हमने बात को वे सही लिखा है जैसा उसना आदमी ने कहा था अब इंडारेट काम अलाव हम उसे उस बात को में हमारे सब्दों में लिखना है तो इसलिए हम यहां पर विकार देख कर देंगी इसलिए वी वाला भी गलत हो जाएगा वह वी वाला बिल्कुल साहीद देगी लिखते हैं कुमार सेड एट डजन रैंड इन जनवरी अगर से यह आप है तो फिली बात तो इसे डवाले तो अगर प्रेजेंट में यहां पर यह वर्ब तो इसका रिजल्टी प्रेजेंट में रहेगा कि इसका टेंस चेंज नहीं करते हैं पिली वाली का इसमें क्यों वर दूसरे वाले का भी फिज सेट गल्त हो जायें कि वर चौकि यह फिर्सी में सेज्ड दिया हुआ है इसलिए बूस रहे इसलिए मैं टि कर दिया हुआ होगी है तो तो प्रेजेंट में यह थिmm completamente का यह जलें कि दो टुन यह जरत हो आपको टान्सर अंसको थैपको है मिसमें पहले वाले में धिया उए मतलब इसमें वे तो चेंज होएगा वीपोर्टिंग भी सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब विद राइट इसको वह से सेंट फोम में चेंज करते हैं लेकिन ही फ्लेज़ फिद राइट एंड यहां पर प्लेज सेंट नवन तो कहीं भी नीकी हुई तो हम दूसरा लूमने और पड़ाता है कि अगर किसी का भी विच्विटाइब को दिखाया जाता है तो वहां पर हम उ कुम्हाइन थे इपसे क्याइन घर कि थीला के बार मचेंड हउट यहां पर इसका हुए इंपेर slippyale सेंटांसिं इंपेरेटिव सेंटेंट्स अजा रा है तो व्लाइण सेट्थ कोई बिद्वाइज देखा है ने कि देना नहीं कर सकते हैं उनके अधार पर हमें इसे ट्रू एर फोल्स करना पड़ेगा कि इसे इसे बात दूसरी जगह पर दूसरों को राइट मान लिया जाते हैं इसमें आप देखे कि कैसे इसको गलत करेंगे तो क्या होता है अधिशल अधिश ओडर्ड हीम ट्यूंट गौ अब जब भी हम यहां नौट दिया हुआ था पहली बात करेंगे यहां इंप इंप 벌써 लिख टेंग थे हैं इसे किंचल हो जाए गया यहां कंदेट से तो कनेक्ट होता ही और बीुअ सन्द भी तो कि नेक्स्ट कुशन देखते हैं ही से टू मी वहर आर यू गई हमने देखा था कि जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं पीछे वाले में तब हम यहां पर आस्क डी यूज करते हैं तो यह पहले दो तो वह से गिलत होगे सी और यह तो बचे दो मैं आस्क दिया हुआ है ल कि यह भी गलत हो जाता है और हमारा डियो अप्शन करेक्ट हो जाता है अब मातर दस सेकंड भी कर्च किये भीना अराम से अंसर दे सकते हैं इसको हो फुलीस आइव बीन इन मानी मैटर्स यह यहां पर जो सेंटेंस दिया गया है यह एक तरीके का एक्सक्लेमेटरी सेंटें से जिसमें वह आज चरह बता रहा है उपने उपर क्यों कैसा मुर्क हूँ में कि मुझे जू पैसे के बारे में जदा नोलेज नहीं यह इस में मैं तोड़ा फुलीश हूं ऐसे कि रहा हूं तो इसमें वह या तो एक्सक्लेम कर रहा है यह फिर कन फेस कर रहा है मतलब और हेव दिया हुआ है तो हम इसको हेड में कनवर्ट कर देंगे यहां पे हेज और हेव दिया हुआ है यह दिया हुआ है मनलोब स्वरी तो इसको हम हेड में कनवाट कर देंगे यहां पे तो वास दिया हुआ है यह पोसिबल नहीं नहीं इसे ट्रिक से हम क्यावल इसे फूरे को पॉल्स कर सकते हैं इसमें हम जब किसी को गुडबाइ करते हैं इन्हें आप्टेटिव सेंटेंस बोलते हैं कि अब जिनमें इच्छा सूचप अपनी इच्छा दिखाई जारी है कि वो किसी को विश्च कर रहे हैं या फिर कुछ किसी के लिए दूआ मांग रहे हैं ऐसे कह सकते हैं कि इसमें जब भी ऐसे सेंटेंस को हम कनेक्ट करते हैं या कनवर्ट करते हैं तो विश्च करके जैसे में यू गोडबलेस आप वहां सुकी रखे दूआ दें तैसी कंडिशन में आई विश्ड और है जिटीज पीछे वाला पुरा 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 हम वैसा का वैसा ही लिग दे इस दूसरे में प्हले बाले माहारे डैदा बागेट और कुछ कवह मीं होत इस बीडियों होती है यह वार्ब होती है बिडिका मतलब होता है कहना किसी को कहना सीदा सीदा नहीं हुँ हουμε सिंसम। इसकीuição आज उन्ह nessa कि ईखते हम ऑफ हो इसे धी वह ख़्यां वह ख़र था है वह जो यह फिखते हैं वे बियद भisen दraf Peace Out लेकिन ऐसे सी स्य को ने इसा है अब अगर सी ओप्षन नहीं हो था अब व्यांती है यह तोरा ये मिस्टेक तो यह इसे सी में कभी नियाना वाला महाना है सही नहीं तो आई विश गुडबाई करना भी विश होता है और बेट करना मतलब कहना इसको उन्होंने जनरल वे में ले लिया कुछ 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 क्यूशन में ऐसे चैनल कर देता है और बाकी अट जगे से नहीं होता है अगर फिस दिया हुआ है तो विश चाहि पर्मिशन तो गो ओन एस्टेडी ट्यूर यहां पर देखिए अजर सेंटर्स में कहीं भी यह नहीं दिया ना तो डवल कॉट्स दिया हुए है और यहां पर हम देखें तो जो रिपर्टिंग वरब होती है वह सेड यह सेज वह भी कहीं नहीं दिया हुई है इसका मतलब दारेक्ट स्पीच में दिया हुआ यहां पर आस्की दिया हुए है और डेबल कोटस भी नहीं recorded हुई है तो इसके लिए हम डायरेक्ट स्पीच वाला सेंटेंस सर्च करेंगे देखते हैं अगर आस्क दिया हुआ है तो हमने देखा था कि आस्क कब लिखा जाता है रिपोर्टिंग वर्ब में जब हमारे पास कोई क्यूशन हो रिपोर्टेड स्पीच में यानि कि पीछे व वर्ब को लिखते हैं और नेक्स्टीज हम देखें तो अमेलिया इस गोइंग टू आस्क दे प्रिंसिपल यहां पर आस्क दिया हुआ है तो यहां पर जो चैंज वाईगी तो वह से में चैंज वाईगी और परमिशन तू गो इसमें और नॉर्मल कोई भी आपको क्लू नह दोगें लेकिन हम देखते हैं कि आप प्रिंफर मिसं मांग रहा है है और जब परमीशन हम मांगते हैं कभी वी है तो हम नहीं सब देखा कैम जब क्लास में अंदर आंधर?' है तो हम क्या वोलते हैं मैं कम इन यह मैं गोटो वाश्रूम में जो सब दे इसको चेंज करते हैं हम तो पिछेंज कर देते हैं माइट में यह परमिशन से भी चेंज करते दें कभी कभी कि I want to take परमिशन लेकिन इस कंडिशन में यहां परमिशन से कनवर्ट किया हुआ था तो इसे जब हम वापिस से डारेक्ट स्पीज में कनवर्ट करेंगे तो माइट से हम परमिशन नहीं मांगते हैं उड से भी हम परमिशन नहीं मांगते हैं और सूड से भी परमिशन नहीं मांगते ह पर्मिशन मांगते हैं किसी से भी सिर्फ में से मैं I go to may I do this work anything else इसलिए यहां पर D option correct हो जाए क्योंकि permission अगर इसमे यहां पर लिखा हुआ है mention किया हुआ है तो permission के अब में से ही मांगते है तो direct speech में कहीं कहीं में रहा होगा उसी से permission ली गई होगी ताकि उसको indirect में हमने जब convert किया तो यहां पर permission से बनाए इसलिए इसका answer option d correct हो जाएगा next question देखते है 10th question janet exclaimed that she had lost all her belongings at the airport that morning यहां पर भी हम देखें तो sage भी नहीं डिया हुआ और double course भी नहीं है that से जुड़ा हुआ sentence एक्सक्लेम दिया हुआ है तो इसका मतलब हम जानते एक्सक्लेम दिया हुआ है तो यहां पर एक्सक्लेमेशन एक्सक्लेमेटरी पीछे sentence होगा या फिर नॉर्मल भी वह अपने बताने के लिए कभी-कभी एक्सक्लेम को हम यूज कर लेते हैं कि देट है तो इसलिए पीचे सिंपल सेंटेंस आना है या फिर एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस आना है यहां पर सिंपल सेंटेंस दिया हुआ है सारे तो सिंपल सेंटेंस हम इन में से सेलेक्ट करेंगे और हम देखें कि यहां पर दिया हुए convert करके हमने देखा था की head lost हमने conversion rule में देखा कि अगर age या have दिया हुआ है तो हम उसको have plus vibe की third form में convert कर देंगे अगर यहां पर head plus verb की third form पहले से दी हुई है तो इसका definitely पहले sorry head plus third form हम तब करते हैं जब अगर पहले वाले sentence में second form दिवी हो second form अगर कहीं पर दिवी है तो हम उसको word की third form plus head plus word की third form में cannot कर दें तो head lost यहां पर दिया हुआ है head plus word की third form तो इसको यहां बनाने से पहले यह direct speech में second form रही होगी तो इसी clue से हम इसे search करेंगे पहले वाले में head to DIY loss तो यह दो नहीं सकता इसमें लोस्ट दिया हुआ इसमें भी लोस्ट दिया हुआ भी वर्शी में इन दोनों में से कोई साथ हो सकता है आगे देखते हैं जैनेट हेड लोस्ट हेड वाला फिर से नहीं होगा यह गिलत हो जाएं आगे देखते हैं हमने देखा था कि अगर यहां पर दिया हुआ है देट मॉर्णिंग जो टाइम इंडिकेटिंग वर्ड सोते हैं इनको भी में चेंज करना होता है तो हम जानते हैं कि देट हम कब करते है जब be direct speech में this morning रहा होगा डाइरेक्ट इसमें अकर को दिस कि इस तरह से इन क्वेस्टेंस को हम जल्दी से जल्दी सौल कर सकते हैं आई होप आप सभी को यह समझ में आया होगा कि आपको मुख्य बात जो द्यान रखने इस वीडियो से वह यह कि जो भी जो भी हमारे पास रूल से मुख्य तो टेंस कनवरेजन रूल्स नेक्स्ट जो हमारे पास प्रोनाउंस के रूल से बहुत से प्रोनाउंस के रूल से हम क्येशन को ट्रिया पॉल्स कर सकते हैं और तीसरा जो है टाइम इंडिकेटिंग वर्ड्स और चोती हमारे पास जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो किस टाइप के नहीं और एक कनेक्टिंग वर्ड्स इन पांच चीजों को दियान रखके आप सीधे से जट से आंसर को टिक पर सकते हैं देखके कि कौन से में मिस्टेक हुए कि चार ओप्संस आपको दिये हुए होंगे सेम होते हैं एक सेंटेंस करेक्ट होना है उनमें से जो फॉर्मेशन है वो त चनly अगर आपको इसकि वीडियों और चाहिए यह इस येॉडियो च्रीशन प्रॉइड़ करें और सकते हैं जरूर सेयर करें और अगर ऐसे ओडियोज आप देखना चाहते हैं तो लर्ण इजिन स्मार्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कि बहुत बहुत दन्यवाद अन्त तक देखने के लिए दन्यवाद